नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं सभी अच्छे होंगे। आज का वीडियो लेक्चर तंत्रिका तंत्र यानी Nervous System पढ़ेंगे। इससे पहले हम हम लोगों ने एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ा यानी उत्सर्जन तंत्र पढ़ा था, जिसका लिंक जो है आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख लीजिए। देखिए, मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि आपका जो चैनल है Smart तैयारी, यहाँ की अगर आप प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो आपकी परीक्षा संबंधित बहुत कुछ मिलने वाला है। आपके अपने चहेते संजय सर जो कि आपके मैथ एक्सपर्ट हैं, उनकी वीडियोस आप देखिए जाकर के, टू the point, यानी कि आपकी परीक्षा में जैसे प्रश्न बनेंगे वैसा का वैसा उन्होंने दिया है। तो आप जाइए प्लेलिस्ट चेक करिए जा करके, बहुत कुछ मिलने वाला है। ठीक है, तो आज का वीडियो लेक्चर हम लोग शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले मैं एक बात बता देता हूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको आने वाली हमारी और संजय सर की जो वीडियोज़ हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल सकें और आप अपनी परीक्षा की ठीक से तैयारी कर सकें। और अपने दोस्तों को भी जोड़ते रहिए, जिससे हमारा भी उत्साहवर्धन रहेगा और आप जो वीडियोज़ है उसको लाइक भी करते रहिए, जिससे हमें लगे कि नहीं आप लोग मेरे साथ में और हमारा उत्साहवर्धन करें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो को। तंत्रिका तंत्र के बारे में बात करें तो तंत्रिका तंत्र जो होता है आपका Nervous System जो है तीन प्रकार का होता है। एक तो होता है आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, कैसा केंद्रीय होता है, दूसरा परिधि होता है और तीसरा स्वायत्त होता है। केंद्रीय होता है, दूसरा परिधि होता है, परिधि होता है और तीसरा होता है आपका स्वायत्त। यानी कि तीन प्रकार के जो है तंत्रिका तंत्र होते हैं आपके। लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और इसी संबंधित जो है आपकी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते नहीं तो हम लोगों को पढ़ेंगे नहीं। ठीक है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के बारे में अगर बात करें तो ये भी दो प्रकार से होता है। इसके अंतर्गत तो एक पहला तो आपका मस्तिष्क आ जाता है। क्या आ जाता है? पहला मस्तिष्क आ जाता है और मस्तिष्क के बाद में आपका आता है मेरुरज्जु। क्या आता है? मेरुरज्जु आ जाता है। ठीक है, तो ये दो चीज़ों से मिलके, देखो एक चीज़ समझना, अगर आपसे यहाँ पर प्रश्न यही पूछ ले कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है किससे मिलकर के बनता है, तो आपका मस्तिष्क व मेरुरज्जु, या ऐसे पूछ ले निम्नलिखित में से केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का भाग नहीं है, है ना, तो आप ध्यान रखना ये दो इसके भाग हैं और अगर इसके अलावा अगर कोई दे दिया जाए तो वो भाग नहीं है। ठीक है, तो देखिए हम लोग क्या पढ़ेंगे, मस्तिष्क और मेरुरज्जु को जो है पूर्ण रूप से जो है ढंग से पढ़ने वाले हैं। मेरुरज्जु से संबंधित जो है क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं उसके बारे में आपसे चर्चा कर लेता हूं। देखिए ये हमारा जो है आप मान लेते हैं आपका सिर है, ठीक है, खोपड़ी है। खोपड़ी के जो पीछा वाला भाग है वहाँ से एक नस निकलती है जो कि आपके आगे जाकर के कटी यानी आपके कमर में जो है जुड़ती है जाकर के। इसके आसपास जो आपकी ये नस होती है ना, ये नाड़ी कह लो या इसको नस कह लें, इस नस के आसपास जो है यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है आपकी जो है हड्डियों की कड़ियाँ होती हैं दोनों तरफ से, ऐसे कुछ इस तरीके जो हड्डियों की कड़ियाँ होती हैं और इन कड़ियों को हम लोग कहते हैं रीढ़ की हड्डी।
रीढ़ की हड्डी कहते हैं, ठीक है। इन कड़ियों को हम क्या कहते हैं, रीढ़ की हड्डी कहते हैं, ठीक है, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड कह लो। देखो स्पाइनल कॉर्ड जो है जनरली जो टर्म किसको किया जाता है, यहाँ पर जो नस होती है रीढ़ की हड्डी के अंदर जो एक नस होती है उसको स्पाइनल कॉर्ड जो है टर्म करते हैं। लेकिन इसमें जो आपकी जो हड्डियां हैं तो उनको हम रीढ़ की हड्डी या जो हड्डियों की जो कड़ियां हैं उनको हम रीढ़ की हड्डी कहते हैं। और इनकी संख्या जो होती है वो सामान्य मनुष्य में या एक वयस्क मनुष्य में जो है इनकी संख्या 26 होती है। लेकिन अगर यही बात करें सामान्य मनुष्य की बात हो गई, सामान्य मनुष्यों में इसकी संख्या कितनी होती है बताओ भाई, 26 होती है। लेकिन यहीं पर अगर हम बात कर लें बच्चों की तो बच्चों में इनकी संख्या कितनी होती है, 33 होती है। कहाँ, बच्चों में इनकी संख्या जो है 33 होती है, ठीक है। रीढ़ की हड्डी जो है बचपन में जब होते हैं तो उसमें 33 होती हैं और जब वयस्क हो जाते हैं तो इसमें 26 जो है इसकी संख्या बचती है। तो ये चीज़ जो है हम लोगों ने पढ़ लिया। अब इससे ज़्यादा यहाँ पर क्वेश्चन नहीं बनते, लेकिन जो भी पूछा जाएगा मैं आपको बताता रहूँगा आगे। देखिए यहाँ पर जो आपका ये मैंने सिर बताया, इसको देखिए अब आपको ये जो लग रहा है ना ये गोला है ना, सिर ही है, ठीक है, आप मान के चलिए सिर है। यहाँ पर जो है सिर में जो है कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पर एक झिल्ली लगी रहती है, या हमारा सिर जो होता है वो एक झिल्ली के अंदर बंद रहता है और इस झिल्ली को हम कहते हैं मेनिंजिस। क्या कहते हैं, मेनिंजिस कहते हैं, ठीक है, इसको मेनिंजिस कहते हैं। और मेनिंजिस जो है आपकी कहाँ होती है बताओ भाई, सिर में होती है, ध्यान रखना। ये एक झिल्ली होती है, मेम्ब्रेन होती है जो आपके सर को जो है ढक के रखती है। मेनिंजिस जो होती है इसमें जो है तीन परतें होती हैं, ये कह लें कि मेनिंजिस के जो है तीन भाग होते हैं, लेकिन दो प्रमुख हैं, एक बाहरी भाग और एक आंतरिक भाग जो है, दो जो है प्रमुख हैं जिनके बारे में हम आपको बता देते हैं। जो आपका सबसे बाहरी भाग जो है मेनिंजिस का जो बाहरी भाग है उसको कहते हैं हम लोग ड्यूरा, ड्यूरा मैटर, या इसको हम कहते हैं कठोर माता। क्या कहते हैं इसको, कठोर माता कहते हैं, ठीक है। और जो इसका जो सबसे आंतरिक भाग जो होता है उसको हम लोग कहते हैं पाया मैटर। क्या कहते हैं, पाया मैटर कहते हैं। और पाया मैटर को हम कहते हैं, ये देखिए आंतरिक भाग होता है और ये कैसा होता है, इसको कोमल माता कहते हैं। क्या कहते हैं, कोमल माता, ठीक है। और ये लैटिन भाषा में इसको कहते हैं, ठीक है, लैटिन भाषा में इनको कठोर माता और कोमल माता जो है कहते हैं। ड्यूरा मैटर जो होता है ये आपका मेनिंजिस का बाहरी भाग होता है जो कि कठोर होता है, और पाया मैटर जो होता है वो आपका मेनिंजिस का सबसे आंतरिक भाग होता है जो कि कोमल होता है, इसलिए इसको लैटिन भाषा में जो है क्या कहते हैं, देखो ध्यान रखना, लैटिन भाषा में इसको कहते हैं, ठीक है। लैटिन भाषा में जो है इसको कठोर और कोमल माता के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो आपका जो सर है इसके आसपास जो है यहाँ पर जो है एक जाल होता है, मकड़ जाल इसको कह लो आप, एक मकड़ जाल होता है। और ये जाल जो होता है क्या कहलाता है बताओ भाई, क्रेनियम कहलाता। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्या कहलाता है, क्रेनियम कहलाता है। और क्रेनियम में क्या होता है तो आपकी हड्डियाँ पाई जाती हैं, है ना। ये हड्डियों का जो है एक मकड़ जाल होता है जो कि आपके सर को जो है प्रोडक्ट प्रोटेक्ट जो है करता है, यानी उसकी सुरक्षा प्रदान करता है। अच्छा देखो ये क्रेनियम होता क्या है, जब आप यहाँ पर देखेंगे इस तरीके से आप अगर मारेंगे तो खट खट सा होता है, और जो खट खट सा जो होता है वही आपका क्रेनियम होता है, ठीक है। ध्यान रखना जो कि हड्डियों से बना होता है, इसको हड्डियों का मकड़ जाल के तरीके से जो है हम टर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने आपको बता दिया। आगे अगर हम बात करें मस्तिष्क के बारे में, तो मस्तिष्क के संबंधित जो है चीज़ें देखिए समझ लेते हैं। सबसे पहले ये जो मस्तिष्क आपका है ना, तो मस्तिष्क की जो इकाई कह लें या मस्तिष्क की जो कार्यात्मक जो या क्रियात्मक इकाई या संरचनात्मक इकाई जो है वो आपकी कौन है, न्यूरॉन है, या ये कह लें कि तंत्रिका तंत्र की जो नर्व होती हैं या तंत्रिका तंत्र की जो कोशिकाएं सेल्स होती हैं वो इसकी प्रमुख इकाई हैं। देखो भाई इसकी प्रमुख इकाई जो है आपकी ध्यान रखना कौन है, न्यूरॉन है। न्यूरॉन कह लो या इसको न्यूरॉन के अलावा इसको नर्व भी कह सकते हैं हम, ठीक है। नर्व भी कई बार टर्म कर लिया जाता है नर्व, ठीक है। तो ये इसकी क्या है, क्रियात्मक, क्रियात्मक व संरचनात्मक, संरचनात्मक जो है इकाई है किसकी, तो भाई जो आपका मस्तिष्क है या जो आपका सर है, न्यूरॉन जो है या नर्व जो है वो इसकी क्रियात्मक व संरचनात्मक या प्राथमिक इकाई है, या हम ये कह लें आपका मस्तिष्क जो है वो न्यूरॉन से मिलकर के बनता है। एक बात आती है, जो आपका न्यूरॉन है ये जब इसकी इकाई है तो ध्यान रखना है यह शरीर की जो है, हमारे शरीर की पूरे बॉडी, होल बॉडी में जो है सबसे लंबी सेल होती हैं। यानी कि जो न्यूरॉन जो होती है ना, यानी कि तंत्रिका तंत्र की जो सेल्स होती हैं वो हमारी पूरी बॉडी में सबसे लंबी सेल होती हैं। कैसी होती हैं? सबसे लंबी सेल्स होती हैं, सबसे लंबी कोशिकाएं होती हैं। ये आप विशेष ढंग से याद रखिएगा, कौन? न्यूरॉन, है ना। न्यूरॉन, अगर हम बात करें कि न्यूरॉन के अध्ययन को हम क्या कहते हैं तो न्यूरोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूरोलॉजी, न्यूरोलॉजी कहते हैं, ठीक है। देखो न्यूरो से मतलब क्या हुआ, न्यूरो से मतलब आपका न्यूरॉन या मस्तिष्क कह लो, और लॉजी से मतलब क्या होता है, टू स्टडी होता है। लॉजी का मतलब क्या होता है, मैंने कई बार बताया आपको, लॉजी का मतलब टू स्टडी होता है। और अगर न्यूरो की बात करोगे तो यहाँ पर मस्तिष्क ले लो या न्यूरॉन ले लो, तो इसके मस्तिष्क के अध्ययन या न्यूरॉन के अध्ययन को क्या कह रहे हैं हम, न्यूरोलॉजी कह रहे हैं। और इसके अध्ययनकर्ता को क्या कहते हैं, तो न्यूरोलॉजिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं बताओ भाई, न्यूरोलॉजिस्ट इसको कहते हैं, न्यूरोलॉजिस्ट जो है इसको कहते हैं, ठीक है। ये बात आप जो है प्रमुख रूप से आप याद रखेंगे। इसके अलावा जो आपका सर होता है ना, यानी आपका जो खोपड़ी है, स्कल है, वो सबसे ज़्यादा ब्लड जो है यानी रक्त जो है ऑब्जर्व करता है, या सबसे ज़्यादा रक्त जो होता है वो कहाँ होता है, आपके स्कल में ही होता है। और देखिए आपके शरीर में जो है जनरली जो है आपकी बॉडी में पाँच से छः लीटर जो है ब्लड होता है, लेकिन अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि आपके स्कल में जो है रक्त की मात्रा कितनी होती है, तो डेढ़ से दो लीटर तक जो है रक्त जो है कुल रक्त का डेढ़ से दो लीटर जो है आपका कहाँ होता है बताओ भाई, तो ये आपका होता है स्कल यानी खोपड़ी में होता है। अच्छा, एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, जो आपका ब्लड होता है ना, तो ब्लड में क्या होता है भाई, ग्लूकोज होता है, है ना, ग्लूकोज होता है, क्योंकि ग्लूकोज से आपको क्या प्राप्त होती है, ऊर्जा प्राप्त होती है, है ना। तो इसका मतलब एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि शरीर का कौन सा भाग जो है सबसे ज़्यादा ऊर्जा जो है, सबसे ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता जो है शरीर के किस भाग को है, या ये पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा ग्लूकोज की खपत जो है किस भाग में होती है शरीर के, ठीक है। तो ये खपत जो होती है ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा जो आपका ग्लूकोज होता है यानी C six S twelve O six जो है, ये जब ऑक्सीजन के संपर्क में आता है यानी ओ टू के संपर्क में आता है तो ये क्या बनाता है बताओ भाई, मैंने बताया है आपको। यहाँ पर क्या बनता है, श्वसन प्रक्रिया है, श्वसन तंत्र के अंतर्गत मैंने बताया था यहाँ पर जो है आपको क्या मिलता है, एटीपी मिलता है यानी ऊर्जा प्राप्त होती है। अर्थात आप ध्यान रखना कि खोपड़ी जो होती है आपके जो स्कल होता है यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है ऊर्जा का ऑब्जर्प्शन होता है। इसके अलावा यहाँ पर ग्लूकोज की भी सबसे ज़्यादा मात्रा रहती है यानी ऑब्जर्प्शन होता है। और ध्यान रखना ये वाला जो है इसमें डेढ़ से दो लीटर जो है लगभग जो है ब्लड यहीं पर होता है और ये आपके कुल का जो है लगभग ट्वेंटी परसेंट जो है यहाँ पर जो है ऑब्जर्प्शन करता है, यानी ये पर यहाँ पर कितना रहता है, ट्वेंटी परसेंट जो है लगभग रहता है, ठीक है। इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर आती है कि देखिए हमारा जो सर है ना, हमारा जो स्कल है, हमारा जो खोपड़ी, जो हमारा मस्तिष्क है, इसका प्रमुख काम क्या रहता है? इसका काम है हमारे शरीर की जो क्रियाविधि है, हमारे शरीर का जो जो भी सिस्टम है, उन सभी प्रकार के सिस्टम पर जो है कंट्रोल रखना, इसका जो है प्रमुख कार्य रहता है। अब देखो एक चीज़ समझना, यहाँ पर जो होता है आपका अगर सर जो है, अगर सर जो आपका है ना, इसको अगर हम यहाँ से ऐसे काट दें तो दायां और बायां भाग में जो है दोनों ये बट जाएंगे, है ना। और अगर यहाँ से पूरा अगर कट कर दें तो हमारा शरीर भी दायां और बायां भाग में कट जाएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि दाएं शरीर पर जो है मस्तिष्क का कौन सा भाग जो है नियंत्रण करता है या बाएं शरीर पर जो है मस्तिष्क का कौन सा भाग नियंत्रण करता है, तो ये चीज़ आप देख लीजिए। अगर हम बात करें सिर के बारे में तो देखिए अगर हम दायां सिर की बात करें, दायां दायां सिर बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम सिर की बात कर रहे हैं और यहाँ पर हम इसको हटा देते हैं, यहाँ पर हम बॉडी की बात कर लें या हम शरीर की बात कर ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बायां कर लो आप, ठीक है। अगर देखिए आपका जो आपका सिर होगा ना, सिर अगर वो दायां होगा तो वो बाएं भाग को, शरीर के बाएं भाग को नियंत्रित करेगा। और यदि अगर आपका सिर जो है आपका कैसा होगा, बायां, यानी बायां सर जो होगा वो दाएं यानी कि दायां शरीर कर शरीर पर जो है क्या करेगा, नियंत्रण करेगा। अर्थात दोनों उल्टा जस्ट काम करेंगे। अगर बायां वाला दायां को कम जो कंट्रोल करेगा और दायां वाला जो है बायां को करेगा, बायां वाला दायां को करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे लगता है आपको समझ में आ गई होंगी। इसके बाद में जो है आपका जो मस्तिष्क होता है, मस्तिष्क के भी तीन प्रमुख भाग होते हैं। मस्तिष्क के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं। एक अग्र मस्तिष्क मस्तिष्क होता है जो आपको दिखाई पड़ रहा है, इसके अलावा एक मध्य होता है जो यहाँ पर कान से कान तक होता है, और तीसरा होता है जो आपका पश्च मस्तिष्क होता है जो हमें दिखाई नहीं पड़ता। अर्थात मस्तिष्क के कितने भाग हो गए? तीन भाग होते हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
तो चलो इसको भी आप कहीं पर देख लेते हैं, इसको हटा दें, आप स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए, बहुत सही रहेगा आपके लिए। चलिए, मस्तिष्क जो है हमने क्या बताया आपको, तीन भाग होते हैं, कौन कौन से देख लेते हैं जरा। मस्तिष्क की बात हम लोग कर रहे हैं, मस्तिष्क के जो हैं आपके तीन भाग होते हैं। एक होता है आपका अग्रभाग, कौन सा अग्रभाग, दूसरा जो होता है आपका ये मध्य भाग होता है, मध्य भाग होता है, और तीसरा जो होता है आपका कौन सा भाग होता है, पश्च भाग होता है, पश्च भाग होता है, ठीक है। तीसरा जो आपका पश्च भाग होता है, ध्यान रखना जो अग्रभाग जो है ना, अग्रभाग इसके भी तीन भाग होते हैं। अग्रभाग जो होता है आपका, इसके भी तीन भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं बताओ भैया, इसके भी तीन भाग होते हैं। पहला वाला जो होता है इसको सेरेब्रम कहते हैं, क्या कहते हैं, सेरेब्रम कहते हैं, या इसको हम प्रामस्तिष्क भी कहते हैं, प्रामस्तिष्क भी कहते हैं इसको, क्या कहते हैं भैया बताओ भाई, प्रामस्तिष्क कहते हैं। सेरेब्रम के बाद में आपका एक थैलमस होता है, यहाँ पर क्या होता है, थैलमस होता है, और एक आपका होता है यहाँ पर हाइपोथैलमस, क्या होता है, हाइपोथैलमस होता है। यानी कि देखिए हमने क्या बताया, हमने तंत्रिका तंत्र के बारे में बताया, तो जरा एक बार फिर से इसको हम रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। देखिए हमने बताया तंत्रिका तंत्र जो है इसके तीन भाग होते हैं, एक आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र और स्वायत्त तंत्रिका तंत्र। हमने बताया परिधि और स्वायत्त जो है हम इसको पढ़ना नहीं, क्योंकि आपकी परीक्षा में यहाँ से प्रश्न पूछे नहीं जाते हैं। आपको पढ़ना क्या है, आपको केवल केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पढ़ना, और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र जो है वो दो भागों से मिलकर के बनता है, दो चीज़ों से जो है मिलकर के बनता है। पहला आपका मस्तिष्क, दूसरा मेरुरज्जु। मेरुरज्जु के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। मस्तिष्क को जब आगे पढ़ेंगे तो मस्तिष्क के भी आपको तीन भाग मिलेंगे, अग्र जो आगे वाला, मध्य और पश्च, तीन भाग हो गए। इसके बाद में जो आपका अग्र भाग होता है उसके भी तीन भाग होते हैं, सेरेब्रम और थैलमस, हाइपोथैलमस। सेरेब्रम को जो है हम प्रामस्तिष्क भी कहते हैं। इसके बाद में जो आपका मध्य मस्तिष्क होता है इसमें दो लॉबी होती हैं, लेकिन वो इंपॉर्टेंट नहीं तो उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे नहीं। पश्च मस्तिष्क जो होता है इसके भी तीन भाग होते हैं। पश्च मस्तिष्क जो होता है इसके भी तीन भाग होते हैं। पहला जो होता है आपका पॉन्स होता है, दूसरा जो होता है आपका सेरेबेलम होता है, क्या होता है, सेरेबेलम। देखो वहां पर सेरेब्रम है और यहाँ पर सेरेबेलम है, ध्यान रखना। और तीसरा जो होता है ये होता है medulla, medulla oblongata, medulla oblongata, ठीक है, मेडुला ऑब्लमगाटा, ठीक है, ये जो होता है मेडुला ऑब्लमगाटा, मेडुला ऑब्लमगाटा, ठीक। तो हमने क्या बताया फिर से देख लीजिए, मस्तिष्क जो है इसमें तीन भाग, अग्र सेरेब्रम, थैलमस, हाइपोथैलमस। इसके बाद में मध्य के दो इसमें लॉबी होती है, लेकिन वो हमें पढ़ाना नहीं क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद पश्चिम भाग में देखें तो पॉस, सेरेबेलम और मेडुला ऑब्लोंगाटा जो है आपका क्या होता है, ये आपका भाग होता है पश्च भाग का, ठीक है। और यहाँ पर देखो, देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सेरेब्रम है, लेकिन यहाँ पर क्या सेरेबेलम है। ब्रह्म और बेलम में अंतर है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अब देखिए वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए ना इसको हम अगले टॉप, अगले जो आपका वीडियो होगा ना उसमें इसको डिस्कस करेंगे। इसको हम यहीं पर खत्म कर रहे हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद, फिर मिलेंगे।